Longest day and shortest night both hemisphere से रिलेटेड बहुत बार क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि कब होती हैं। तो आओ एक पृथ्वी का काल्पनिक चित्र बना के इस पे समझते हैं। ये है इक्वेटर, इधर है Tropic of Cancer 23 degree and 30 minute north. इस पर सबसे Longest Day, Longest Day होगा इस पर 21 जून को। 21 जून को जब सूर्य नॉर्थ हेमिस्फीयर में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा पर सीधा चमकेगा तो उस दिन यहाँ पर Longest Day होगा और वो लगभग लगभग 14 घंटे का होगा। और इस दिन नाइट सबसे छोटी होगी जो लगभग 10 घंटे की होगी। ये एग्जैक्टली 14 का नहीं होता, लगभग 13 घंटे कुछ मिनट का होता है। तो लगभग आप राउंड फिगर में समझ सकते हैं कि ये लगभग 14 घंटे का दिन होगा। ठीक है, इस दिन नॉर्थ हेमिस्फीयर में दिन सबसे बड़ा होगा और रात सबसे छोटी होगी। सेम डे इसी दिन 21 जून को ही twenty three degree thirty minute south यानी मकर रेखा पर, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर उस दिन नाइट सबसे लंबी होगी। उस दिन यहाँ की जो नाइट है वो 14 आवर्स की होगी लगभग और जो डे है वो लगभग 10 आवर्स का होगा। ठीक है, तो ये तो सिचुएशन हुई 21 जून को। अब इसका ठीक अपोजिट कर लेते हैं कि ठीक अपोजिट 22 दिसंबर को सिचुएशन चेंज होगी। दिसंबर की 22 तारीख को सूर्य इस रेखा पर, मकर रेखा पर सीधा चमकेगा, तो उस दिन कंडीशन क्या होगी। तो मैं ब्लू पेन से जो लिखा है वो जून की कंडीशन है, रेड पेन से जो आप देखेंगे ये दिसंबर की सिचुएशन है। तो दिसंबर में 22 तारीख को सूर्य यहाँ पर इस रेखा पर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर सीधा चमकेगा, तो यहाँ पर जो डे है वो लगभग 14 आवर्स का होगा और जो नाइट है वो लगभग 10 आवर्स की होगी साउथ हेमिस्फीयर में। और नॉर्थ हेमिस्फीयर में इसका अपोजिट होगा, उस दिन यहाँ पर जो डे है वो 10 घंटे का होगा और नाइट जो है वो लगभग 14 आवर्स की होगी। और इस दिन यहाँ पर नॉर्थ हेमिस्फीयर में विंटर होगा और यहाँ पर समर होगा। इसके साथ साथ जो हमने जून में अध्ययन किया था तो जून में यहाँ पर समर सीजन था और यहाँ पर विंटर सीजन था। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपसे और पूछा जाता है कि 25 दिसंबर को जो हम फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं क्रिसमस, तो उससे रिलेटेड पूछा जाता है कि क्रिसमस का त्यौहार किस देश में ग्रीष्म काल में सेलिब्रेट किया जाता है। तो आपको आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर 22 दिसंबर के आसपास समर सीजन है, तो वो डेट है दिसंबर की 25 तारीख, तो इससे जस्ट 3 दिन बाद, तो उस दिन ऑस्ट्रेलिया में, अफ्रीका में और दक्षिण अमेरिका में जो क्रिसमस फेस्टिवल है वो दिसंबर में मनाया जाएगा, यानी वहाँ पर समर सीजन होगा, और जबकि नॉर्थ हेमिस्फीयर में उस दिन विंटर सीजन होगा।